रमजान के पाक महीने में सोमवार की एक शाम को टोपी लगाकर कुछ लोग अयोध्या के श्री सीताराम मंदिर में अंदर जाते हुए दिखे। नफरत फैलाने वालों के लिए तो एक मुद्दा हो सकता है, लेकिन अपने मुसलमान भाई उस मंदिर में रोजा इफ्तार के लिए जा रहे थे। श्री सीताराम मंदिर में रोजा इफ्तार पार्टी का आयोजन किया गया था। इसमें साधु संतों के साथ रोजेदारों ने अपना दिन भर का रोजा खोला। इसके साथ ही मंदिर के ही अहाते में नमाज भी अदा की गई। श्री सीताराम मंदिर में ऐसा आयोजन तीसरी बार हो रहा है। इस इफ्तार पार्टी को महंत युगल किशोर दास द्वारा आयोजित किया गया था। इफ्तार पार्टी में मुस्लिम समुदाय के लोगों के अलावा वहां रहने वाले साधु संत और सिख समाज के लोगों ने भी हिस्सा लिया। इस दौरान रोजेदारों ने अमन चैन की दुआ कर रोजा खोला। इफ्तार के बाद मंदिर के पास बने एक अहाते में मगरिब की नमाज अदा की गई। नमाज की इमामत जलाल सिद्दीकी द्वारा की गई थी। रोजा इफ्तार का उद्देश्य था कि हिंदू और मुसलमान सब मिलजुल कर रहें। अयोध्या किसी एक समुदाय की नगरी नहीं है, यह सबके पुण्यों का नगर है। हमें हर त्यौहार को बड़े उत्साह के साथ मनाना चाहिए। इस इफ्तार पार्टी में शामिल मुजम्मिल फिजा कहते हैं कि वे हर साल नवरात्रि हिंदू भाइयों के साथ ही मनाते हैं। एक एजेंडा वाले लोग ये नहीं चाहते कि हम साथ आएं और हर त्यौहार मिलकर साथ में मनाएं। समाज में सांप्रदायिकता का जहर खोलने वालों के लिए तो ये एक मुद्दा हो सकता है, लेकिन यही इस देश की गंगा जमुनी तहजीब की असली रवायत है। ऐसे ही अन्य वीडियोस को देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। हमारे इन प्रयासों को प्रोत्साहित करने के लिए वीडियोस को लाइक भी करें। धन्यवाद।